उत्तर प्रदेश के जनपद मुरादाबाद में दीन दयान लगर साई मंदिर के सामने एक बैंक के एटियां को तोड़ कर चोरी करने का परियास करते हुए दो लोगों को सिविल लाइन पूलिस ने गिराफतार किया है गटना सिसी टीवी में कैद हुई थी जिसके बाद आरोपे यूवक विनित और और एक अन्ने को हिरासत में ले लिया गया है दरसल सिविल लाइन थाना शेतर सित्र राम गंगा बिहार दीन दियान लगर के साई मंदिर के सामने एक बैंक का एटियम है देर रात एटियम में यूवक अंदर गुसे और एटियम को तोड़ने का परियास करने लगे तबी एटियम पर तेनात मोके पर पहुचा यहां यूवको ने खुद को एटियम मेंटेनेंस कमपनी का बता कर गाड को वहां से जाने को कहा इस दोरान गाड से बहस हुई जाहाता पाई भी हुई गाड को शक हुआ और उसने यूवक को अंदर धका देकर बाहर से शटर बंद कर दिया और अपने उच अधिकारियों को और पुलिस को सूच न दी मोके पर पहुची सीवी लाइन पुलिस ने मोके से दो यूगकों को एटियम खोलने वाले उपकरन और बैक सहित गिरफतार कर लिया है पुलिस यूगकों से पूस्ताच कर रही है मुरादाबा से समधाता बाजी दली की रिपोर्ट ये राम गंगा विहार में कल रात को लगबग साड़े ग्यारा बारा वजे एक व्यक्ति ने वहाँ पे एटियम मशीन खोलने की कोशिश की दी उस समय गाड थोड़ी देए के लिए बार गया था तो जैसे उसने बार आया तो इस व्यक्ति को गाड ने पकड़िया और तुरंती पुलिस को सूचना दी और सिविल लाइन पुलिस तुरंत मौके पे पहुंच कर उस व्यक्ति को हिरासत में ले लिया उससे पूस्ताच की जा रही है और आगे की अगरमेदी कारवाई पूर्ण करे जाएगी दो लोग मौके से मिले हैं यही दो अपने दो लोगों के बारे में बता रहे हैं कि यह गए थे और इनका प्रयास आगी एटिय मशीन को खोल कर जो भी उसमें कैश है उसको ले जाना बट लेकिन इस प्रयास में वो असफल रहे जे बीडी बैंकवेट्स लाए हैं इंक्रेड़िबल मारिज पैलिस राजगराना और जे बीडी बैंकवेट्स एंटरप्राइब ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बेल इकन को ख्लिक कर हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें हैंनेवान